यू, what's up guys, कैसे आफ सो भी लोग, welcome back to another gameplay video, तो guys, आज हम लोग दोबारा से कहलने जा रहे हैं, I am fish, well, तो आज हम लोग जिस fish से खेलने वाले हैं, उसका aquarium एक warehouse में है, और यहाँ पर एक bird आ गई है, जो कि शाथ से में परिशान करना चाहती है, और wait, हम लोगों ने स्कोल्टा परिशान कर दिया, क्योंकि यह जो fish है, यह कोई normal fish नहीं है, यह इस तरीके से fool के, एक बड़ी सी ball या बड़ा सा बल्लून बन सकती है, और यह अपने पुराने दिन है, जब हम लोग अपने दोस्त के साथ रहा करते थे, यह अपने पुराने दोस्त हैं, जिनको मैंने escape करा नहीं होगा, बट, उससे पहले मुझे इस wear out से बाहर निकलना है, यहाँ पर दो रास्ते हैं, पीछे वाला रास्ता भी जा रहा है, बट वो काफी ज़्यादा लंब है, लेकिन यह वाला जो रास्ता, शायद मैं यहां से जल्दी नीचे उतर सकता हूँ, तो धीरे धीरे, बहुत ज़्यादा दीरे धीरे एकदम प्यार से इस बावल को मैं कंट्रोल करता हूँ, आगे लेकर चलता हूँ, आगे की तरफ में मस्त कट हैं, यहां से मैं नीचे उतर सकता हूँ, मैं अभी इस गेम में काफी ज़्यादा प्रो हो चुका हूँ, आप लोग ऐसा कह सकते ह और अभी मुझे नीचे जाने के लिए ज़्यादा डेंशन ही लेनी, यहां पर कुछ तो यह मैट जैसा पड़ा हूँ, जिससे मैं अराम से उतर सकता हूँ, और मेरे बावल को कोई भी डामेज नहीं पहुचेगा, नहीं पहुचा, नहीं यार, अपना बावल यहां से क्रै बढ़ कर दी, शायद से अपना बावल नीचे पॉस्टे पॉस्टे टूट ही जाएगा, लेकिन नहीं नहीं, हम लोग बच गए, हम लोग अभी बच चुके हैं, काफी ज़्यादा अराम-अराम से मैं अपने बावल को नीचे लेकर आ चुका हूँ, और सामने शायद से यह यह cat food है, और यहाँ पर यह cat के footsteps हैं, और आपको तो पता है कि cat को fish कितनी चादा प्यारी है, अगर यहाँ पर cat आयोर सुने में देख लिया न, तो पका वो बावल तोड़ के हमें बाहर निकाल के खाएगी, और वो आए, उससे पहले मुझे इस जगह से बाहर निकल लेना और निकलना मुझे और यहां पर चलते हैं, अराम से इसमें टकर मार के इससे खोल देता हूँ, और यहां से अभी मैं बाहर आ चुकाँ हूँ, यह काफी ज्यादा बड़ा एरिया है, यहां पर left में कार खड़ी है, एक bucket है जिसमें शायद से पानी नहीं होगा, और अगर पानी हुआ भी तो आकिर में उस पानी का कोई फायदा ने उठा सकता क्योंकि बाइचांस अगर बकिट गिरती है तो पानी पूरे में फैल जाएगा और क्या हमारे थोड़ी काम आने वाला है जहां तक मुझे लगता है मुझे यहां से एस्केप करने के लिए कोई नदी या कोई पाइप या फिर कोई नाला वगएरा कुछ तो ढूटना पड़ेगा जिसके तुरू में जल्दी से जल्दी एक ओशन तक पहुच पाऊं क्योंकि कोई छोटी मोटा नाला ही किसी रिवर स में यहां पर बहुत बुरी ढलान है और मैं गलत आ चुका हूं मैं बहुत गलत आ चुका हूं और अभी मेरा कुछ नियोने वाला मैं गया सामने नहीं मैं नीचे से निकल जाओंगा बट नहीं मैं नीचे से नहीं निकल पाया प्रेस इस पेस तो यूज थी स्पेशल एबि है यह बोल बनके इस तरीके से पानी में आ सकती है अगर हम थोड़ा सा और लेट करते तो शायद बाहर ही हमारा दम गुट जाता और हम मर जाते बट नहीं अभी मैं भाग के आ चुक हो और यहां पर थोड़ा बहुत पानी है पता नहीं रिवर है या फिर ऐसी कोई नॉर्मल स बढ़ते हैं यहां पर भी पानी थोड़ा सा निचे गिर रहा है लट को यहां से भी जब मारते हैं अब यह बनना होगाँ यह काफी ज्यादा बढ़ी है यानि कि जैसे माः पानी से बाहर अटू तो मुझे बाल बनना है ऐसा फूल जाना है ताकि ग्राविटी का यूस करक लेट्स को यहां पर दुमारा भाई दूबार से पानी में आ चुका है सामने बहुत ज्यादा खतरनाक जरना है यहां से एक बड़ी जंप मारके बॉल बनुगा और फिर भाग के नीचे आ जाओंगा अभी देखो यहां पर दो तीन रास्ते जा रहे हैं एक रास्ता पीछे को सब्सक्राइब के जाती थी सेम वही वाला हिसाब है वाकि यहां पर भी दीरे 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 लेट्स को यह काफी ज्यादा इजी हो रहा है इससे किलना सची में बिलकुल मजाग जैसा लगी नीटा कुछ हार्ड होगा जैसे स्विश के लिए यहां पर थोड़ा सा आना था इ आप लोगों ने देखा होगा अपनी स्क्रीन दीरे दीरे डार को ने लग जगी थी उसका मतलब है कि हम लोग का उकसीजिण लेवल खटम हो रहा है मतलब ऑक्षिजिण पानी के बड़े दर फिश को तो बाई पानी के अंदर ही ऑक्सीजिण मिल ना तो वो खतम हो जाएग मैं इसे एक बार में कर डालता बट क्या करें अपना अक्सिजन लेवल खतम हो गया अब हमें को दुबार से ट्राय करना है और बहुत तीज स्पीड मिचाना होगा पहले नीचे जाओंगा फिर ऊपर आके यह बड़ी वाली जंप मारके अब मुझे पूरा कंट्रोल करते वहां तक पोच्छन है दुबारा से में ओक्सिजन की कमी होने ओलार ने बाली होने वाला ने पर से पार है जैसे तैसे पूच गया मुझे मुझे लगी नहीं रहा था कि मैं इस बार भी पहुंचने वाला हूं क्यों हम द दीरी दीरे काफी ज्जादा आगे आचुकी है यह पर एक रास्ता और जा रहा है सेम तो सेम यहां पर भी मुझे उसी तरीके से जुम्प मारना और ये बात यह हम लोग आ गाए सीदा पानी में लेक्स को अरे यहां पर यहां यह देखो आपने प सब्सक्राइब है आपने सब्सक्राइब झाला स्बीच में दौदिए लिग adventures कि दिश्터ीप now यह दूर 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 तक पानी निनरा कि क이 रहर है यह रही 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 it थोड़ा सा और भाई मर गए असली डरने वाली बात अब है क्योंकि यहां पर आने के बाद ना दूर दूर तक भाई सची में पानी मिलता ही नहीं है बस एक बारी मैं यहां पर पोच्छा हूँ मैं इसको पार कर दूगा लेट्स को पहुच गए ब्रेक अराम से जाएंगे प बस ब्रेक अब मुझे देखना है आगे कहां पर है अब तो शाहद में कुछ सीधा जाना चाहिए ना अभी क्योंकि बीच में कहीं पर पानी का ब्रेक नहीं दिख रहा है तो यहां पर मारी जुम और सीधा चलते हैं बहुत तेजी स्पीड में जा रहा हूं सीधा पानी में जाओंगा मेरे को लगता कि अभी मैं यह किसी भी कीमत पर फेल हो सकता हूं लेट्स को फाइनली पहुत चुका हूं मैं यहां पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं इसके बाद भी कुछ हार डेक है से स्टेज में या फिर यही मजाक था पता नहीं कहर वो तो आगे ही चल कुछ भी करके यहां से एसकेप करके ही रहेंगे तीरे दीरे मैं यहां से आगे बढ़ता हूं और नीचे जाके ना ऐसे उपर जंप मार मार के बाहर निकलता हूं पता नहीं यह जो फोरेस्ट के छोटे मोटे नाले हैं या फिर यह घड़े हैं पानी से भरे वे मुझे यह पर नहीं वह तो इन पर जाके मुझे मालूम पढ़ने वाला है धीरे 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 यहां से आगे बढ़ते हैं और यह मारी जंप वापिस से मैं बन गया हूं एक बॉल और नीचे बहुत बड़ी लेक है लेट्स को यहां पर मुझे एक मस्त वाला चेक्पॉइंट भी मिल ज काटो से यार अरे बढ़ जावे बाप पोजगा पोजगा मुझे लग रहा था इन काटो से मैं फूट जाऊंगा बट इतना ज्यादा हाड नहीं था जंगली पेड़ पोदे भाई अलगी डर आके रखते हैं नीचे जाके यह मारी जंप यह बन गया बॉल और यह मैं आगय यहाँ पर आगे वापिस फिश बन जाते हैं और आगे बढ़ते हैं यार यह वाला स्टेजना मेर को अभी तक बिल्कुल भी हाड नहीं लग रहा है खर आगे चलके क्या पता कुछ तो इसके अंदर डेंजरस देखने को मिल जाए बागी मुझे लग रहा था यह काटे सकते हैं नहीं अब भी मैं समझा यह बोल फोड नहीं सकते यह बोल को रोकते हैं बच गया बॉल नहीं है वैसे यह फिश है मैं बार बारी इसको बॉल बोल रहा हूं मतलब जब यह फूल जाते है तो एक तरीके से बॉल बन जाती है तो यह काटे हो से फोड नहीं सकते और अभी मुझे पता नहीं ऐसा को लगा रहा है जैसे नदी में कोई स्नेक था लेकिन नहीं इस गेम में स्नेक वगरा नहीं है अराम से जंप मारते हैं और अराम अराम से आगे बढ़के यहां पर कुछ तो बहुत जादा खतरनाक वाटरफॉल है पता है यह वाटरफॉल मुझे कहाँ पे ही ले जाके फैक का बॉल बन जाओ लेटज को लेटस को लेटज को पेड़ में नहीं आगा ना यहाँ चुका हूँ लेकिन ये लेवल खतम होने का नामे निले रहा है एक के बाद एक बड़ी बड़ी लेक आ जाती है और फिर पता नहीं वो कहीं ले जाती है बठा यार इस पारी मुझे ऐसा लगता है कि अरे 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 ये मैं कहां गया भाई यहां पर तो कोई पाइप थी मैं बोलने जारता कि शायद मैं इस बारी एसकेप कर लूँगा बड़ तभी मैं किसी एक पाइप में आके घुझ चुका हूँ और मुझे कोई आइडिया नहीं है कि आखिरकार ये पाइप या ये जो टैनल है मुझे कहां पर लेकर जाने वाली है मैं एक फॉरस से एक मस्त किसी गाउं में या किसी सिटी में आ चुका हूँ एक बारी ना थोड़ा सा डीप वाटर चल के देखते हैं क्या पता है यहां पर कोई एकाद ब्रिक वगरा टूटा हो जसके थूरू मैं उस पार जा पाऊं बढ़ अपनी किसमत इतनी अच्छी कहा है यार उस तरफ कुछ भी ने टूटा बढ़ वेट मैं शाहत कुछ समझा मुझे देखो पार तो इस जगा से ही करना है और अभी मैंने एक चीज़ नोटिस करे वैसे आपने भी रियल लाइफ में नोटिस करे होगी कभी भी किसी बॉल को अगर हम लोग पानी में डालते हैं किसी ऐसी बॉल को जिसके अंदर एर हो और फिर उसे जब छोड़ते हैं तो वो कुछ इस तरीके से बाहर आती है भाई मैंने का था ने इस गेम के फिजिक्स बहुत प्यारी है तो मैं समझ गया हूँ मुझे इसी तरीके से एसकेप करना है बट हम लोग ने मिस करा इस बारी मिस होगा नेक्स ताइम ने मिस होने वाला पहले मैं नीचे जाओंगा फिर ये बनके कुछ इस तरीके से वापिस उपर नहीं नहीं मुझे बॉल बनना है और यह मैं आ चुका हूँ अभी दूसरी वाली साइट पर भाई अब हो रहे नहीं वाला लेवल एक दाओ मस्त इंट्रस्टिंग मस्त मज आने वाला है कुछ इस तरीके से मैं उची-ची जंप मार मार के आगे बढ़ने वाला हूँ बट आगे कुछ में को खास रस्ता समय नहीं आ रहा है यहां से नीचे जलते हैं फिर ऐसे बॉल बनके उपर आते हैं यहां तो मैं आगे नहीं बढ़ पाऊँगा वेट गलत फस गया मुझे पता है इसके उपर से जाना चाहिए था प्लीस पीछे हो जा पीछे हो जा प्ली इस तरीके से आऊँगा बट इस बार ही फेल हुआ नेक्स टाइम नहीं होने वाला नीचे चलते हैं एकदम अराम से यह बना बॉल और तिरी सर बिढ़ गया उपर मेरा भाई का कसके लगी होगी ना वाई असलियत में ती ती लगती है विचारी चोटी से फिश है इंपॉस बात निगा इस लास्टाइम एक छोटी से मिस्टेक हो गई बट इस बारी ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला हम लोग बनगे एक बॉल आ चुके है इस वाले ट्रंक के ऊपर अब मुझे यहां से एक दम फूल स्पीड में लेफ्ट होना है और प्लीस इस बारी कोई भी देरी नहीं होई है और नहीं होनी चाहिए और यह मैं आ गया पानी में बच गा अल्मोस्ट मैं मरनी वाला था में इस पूरा ऑक्सिजन खतम होने वाला था बट अट डे एंड मैंने जंप मारी दी बढ़िया जगा अब वापिस से मुझे नीचे जाना होगा फिर दुबारा से ब दिटानी में मुझे यह स्टेज जितना बोरिंग लग रहा था अब यह लग रहा है अब मुझे उतना ही ज्यादा इसे लग रहा है क्या मस्का 15 मारने वाली आम इंसली के साथ रिया मैं आचका हूँ इस वाले ट्रग चे उपर और अभी मुझे बहुत ज्यादा दूर जान बहुत बड़ी प्रोब्लम हो जा थी बाकि अभी मेरी फिश यहां पर थोड़ी से आउट ओफ कंट्रोल हो रही है I don't know वाय ऐसा क्यों हो रहा है कुछ तो मेरे साब से आसपास कोई नहीं ठीक हो अभी वहां तक दिकती बट यहां पर आकर ठीक हो बाकि अभी मैं किसी एक पा लेते थे बट नहीं हो पाया one more tries बारी कोई भी घडबर नहीं हुई मैं आ चुका हूँ उपर और यह क्या बट तमीजी थी वहां से निकले तो इसके अंदर आकर फस्स गए खतरनाग खतरनाग नी कूड़ा वाले जार में अब कि अभी मुझे यहां से नीचे से एक रास्त इस पर मुझे बट परेशान करने वालए और इस वाले माप में मुझे बट बढ़ परेशान करने वाले ब्हुत करने यह एस जार के अंदर मे cater को क depression करना बहुत किक लटा है जटके 밋 ओडना ऊसे देज मोड़ता है और और यह दिक्ऊ यह दिको ऐसा लग रहा जैसे भाई इस विश ने पी लियो भाई बहुत ज्यादा ड्रंक कर रहे हैं और कहीं पर भी जाय जा रहे हैं अभी मैं आगे लिए जाना चाहरा हूं तुम सेंटर में तक्कर मारूं तो यह सीधी चलेगा अधर्वाइस राइट लैफ टेना मेरा कुछ भी होता है बट इतनी भी ज्याद मार दी जार क्रैक हो गया है मत करो यार तूट जाएगा अगर इसके बाद एक दो ठकर और लगी तो गाइस अपना बैंड भजने वाला है मुझे नहीं लगता कि हम लोग ज्यादा देर तक टेक पाएंगे यहां पर नीचे एक रास्ता था बटीनों ने मुझे मार दिया है बट मैंने उस टाइम इस जगा को बिल्कुल भी नॉटे से नहीं करा लेट्स को यहां पर प्यारी सी जप वह अराम सब मैं को यह क्या हो कि अच्छा जा रहा था मैं ठीक है यहां से जंप मारते हैं यह कैसा जी कंदा पानी है क्या है यह शायद अभी मुझे ना यहां से प कि मैं समझ गया मुझे कुछ जादा करने की चरूत नहीं है नीचे जाके बस यह प्यार से आना है दूसरे वाली साइट पे अभी मैं इसको भी कंट्रोल करके यहां से आगे बढ़ सकता हूं पता नहीं यह कितना ज्यादा बड़ा लेवल है कंता होने का नाम ही नहीं ले र ना चाहा रहा हूँ और यह कहां मोडरा डाया है क्र िक होजह मुझे सास्दा मिल चुका है आगे बड़िया वाला चेकवंड भी है इसको यह से रोटे ना हमने चेक्पॉइंट ले लिया था यानि अपना गेम अभी बड़िया जगा से कॉंटीनियू होने वाला है इसको पहले यहां से करते हैं फिर नीचे चलते हैं और फिर बॉल बनके यहां से आके बाहर निकल लेते हैं पानी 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 ओके डन अभी मुझे ना तो मैं wyथा यह च एक यह थे खांट खार तो यहां है किसी ने यानि यह तो मुझे उस वाले रास्ते से नहीं जा ने जो कच्छे रास्ते कवी टूट सकते हैं तो मैं काम करता हो दो लगडी दा ऑला वहां तक ठया वहां तक हो बीम साही सलामात तक पहुंद च्छी एऔर मुझे थोड़ा सा ना देख के समझ जाना चाहिए था और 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 बच गए बच गए बच गए बच गए बच गए प्लीज चेक पॉइंट let's go मुझे यह चीज कहां पर लेकर जाने वाले बच गया सही है मैंने पहले से प्रिडिक कर लिया था वरना मैं भिड़ता और इसमें क्रैक आजाता या वरे टूट ही जाता वाकि यहां पर सामने एक बर्ड बैटी भी है यार बर्ड करना अलगी टेंशन रहता वह परिशान करने मैं आजते बहुत बुरी तरह तो वह अलग डिकत है गया वैल अ कि मुझे यह राइट वाला रास्ता ट्राय करना चीज़ती है यह वाला रेफ्ट वाले रास्ते हैं ज्छादा एज़िए एक बर्ड चेए तो जैसा कि मैंने कहा था यह इस रास्ते पर आ चुका हूं बाकि आगे चल कर देखते हैं कि आखिरकार यह कितना इजी होने वाला है अब बढ़ता है यहां से आगे और आगे वाले रास्ते पर मुझे माने एक ब्रेक क्योंकि यहां से मुझे जाना है राइट अगर ब्रेक लेकि आराम से जाओंगा तो तो भाई मैं इस गिम में कभी नहीं हारने वाला मैं हमेशे जल्द वाजी में मरता हूं यहां पर मैंने ब्रेक ले दी हम मुझे जाना है यहां से राइट तो पहले से राइट होएंगे फिर फोड़ से लेफ्ट होएंगे ताकि प्रॉपर एक औरय मैं वण चुका हूं वापिस मत वाली बॉल पानी पानी हुझ पानी नहीं है यह बाई पानी गलत ऐ कर ला辉ंद को ब्लीज था विजय बच गए बच गए बच गए मुझे पता था हुम भानी बच जाएगे अब खैर मुझे मजशे हँआँ पानी मिली चुका रहा म् जंप मारके यहां से बाहर निकलना है ताकि मैं दुबार से किसी पानी तक पहुच पाऊँ प्लीज यार यह फोरस्ट वाले मैप से मैं कब करूंगा थक गया हुँ अभी मैं यहां से भागते भागते परेशान कर दिया है तो अभी मुझे फील आ रही है कि जैसे मैंने इस लेवल को ओल्मोस क्रॉस करी दिया है बस मुझे यहां से तोड़ा सा नीच जाना है फिर एक प्यारी वाली जंप मारके यहां से बाहर निकलन मुझे लग नहीं रहा था इस बारी मैं पानी तक पाँच भी पांगा बाकी यार बाहर देखो थोड़ा सा वहां पर एक बहुत ज़दा तकड़ा वाटर प्रेश नहीं वाटर फॉल है लेट्स को यह मुझे बहुत ही तेस कहीं तो आगे ले जाकर फैकने वाला है और अभ हमारी मैंने जंप और भी काफी ज़्यादा आगे आ चुका हूं मैं और अभी ये काफी ज़्यादा खुला एरिया है थोड़ा सा आगे और जाने वहां पर एक चेक पॉइंट है लेट्स को गाइस कित्ती ज़्यादा बढ़िया फील आ रही है क्योंकि अभी मैं बहुत करने के लिए भी आए हुए है लेकिन यार ये बंदा मुझे पता नहीं कुछ वैसी सी कार लग रही है जहां से हमने एसकेप कर रहा था सेम टू सेम कुछ उसी टाइप की कार है यह मुझे ना भी उसके काटे से दूरी रहना चाहिए पता चला वो मेरे कुई पकड़ ले औ पर अपने अक्वेरियम में धर ले अभी मुझे यहां से जाना का चाहिए मुझे बिल्खुल भी समझ नहीं आ रहा है मैं इस लेक को और लेडी दो से तीन बारी घूम के चेक कर चुका हूं क्या मुझे इसके कांटे में तो नहीं अड़ना क्या पता है यह में कांटे में पर उसके बाद ले जाकि किसी एक अच्छी जगा पर ले जाए मैं ट्राय करता हूं यहां पर ओके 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 इसने अभी मुझे पकड़ लिया है और यह मुझे भी घसीता हुआ पीछे लेकर जा रहा है और देखो कितना ज्यादा दम लगा रहा रहा है यह मैं यह ले आउड़ी पंचा पकड़े में अचर्पाय यह थी फिष्प करता है तेरे पैरों में अगे इसको को इनका भी नहीं पकड़ भाया ना तो भाइसाब इससे बड़ा नूब कोई भी नहीं है बाकि अभी मैं इसके दाथ फुल मस्ती करना चाहरा हूं ताकि मुझे फुल स्पीड में आसे खीचे ओके अभी हमें खीशता हुआ काफी ज्यादा पास लेकर आ चुका है और समझ लिए हमें अल्मॉस्ट कैच करी लिया है लेट्स को ठा दिया इसने मुझे और अभी मुझे यहां पर इसके इंदर कूदना है न वेट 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 यह मैं फुला और यह चूट गया मैं ओ वेट हो गया फाइनली हम लोगों ने से स्केप कर दिया है चलो गाइस आज के साली वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जाके लाइक करना इस वीडियो करते हैं सब्सक्राइब कर दो ।